मंथ के लिए वेदर की कंडीशन सेम ही रहती है तो ऐसे कंडीशन को हम कहते हैं क्लाइमेट। क्लाइमेट की वजह से ही हमारे सीजन्स बनते हैं। तो हमारे पास थ्री टाइप्स के सीजन हैं and that is summer, winter and rainy season. ठीक है, आप अगर किसी चीज़ को फ्लो चार्ट की हेल्प से समझते हो तो वो बहुत ईजी हो जाता है आपके समझने के लिए। तो सीजन्स क्या है, एक वेदर की कंडीशन है जो remain same for few month, है ना, फ्यू इसके लिए। तो ठीक है, तो जिसकी वजह से आपका पूरा रूटीन चेंज हो जाता है, आपकी ईटिंग हैबिट चेंज हो जाती है, आप उसी तरह से ड्रेसअप करते हो, उसी तरह से आप खाने की के डिशेस चूज़ करते हो, है ना। तो आपका जो वेदर है या आप कह सकते हो क्लाइमेट या सीज़न है, वो फैक्टर्स के से अफेक्ट करता है। हमारे पास नेचर में कई सारे परमानेंट फैक्टर हैं जो हमारे क्लाइमेट को एक तरह से आप कहते हो कंट्रोल करता है। एंड बाय व्हाट फैक्टर, तो हमारे पास फैक्टर्स हैं। फर्स्ट टेम्परेचर। टेम्परेचर का मतलब क्या होता है? Degree of hotness and coldness. देखिए, आप जब राजस्थान की तरफ जाते हो तो आपको दिखता है कि वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा गर्मी पड़ती है, but when you are moving to high altitude area, मतलब माउंटेनस एरिया तक जाते हो तो आपको बहुत ज़्यादा वहाँ पे ठंड महसूस होती है। क्यों? बिकॉज ऑफ द सनलाइट. तो जिस एरिया पे सनलाइट ज़्यादा होता है वहाँ पे गर्मी आपको मिलती है, और जिस एरिया में आपका जो है सन की लाइट कम पड़ती है वहाँ पे ठंड आपको मिलती है। तो टेम्परेचर क्या करता है, आपके क्लाइमेट को बहुत ही ज़्यादा अफेक्ट करता है। सेकेंड इज लैटिट्यूड. ठीक है, लैटिट्यूड क्या है, आपको पता है कि वो सर्कुलर लाइन जो east to west run up करती है, है ना, ईस्ट टू वेस्ट। तो ये जो कर्वुलर लाइन है, कर्व लाइन है, ये भी आपके वेदर को अफेक्ट करती है with the help of sunlight. देखिए, पोल्स के पास क्या होता है, ज़्यादा सनलाइट नहीं मिलती है, लेकिन इक्वेटर के पास बहुत ही ज़्यादा सनलाइट मिलती है। तो ये एरिया, इक्वेटर एरिया बहुत ही हॉट एरिया होता है, और आपका पोल एरिया एक फ्रिजिड जोन होता है, मतलब यहाँ पे आपको हमेशा क्लाइमेट कैसा मिलता है, कोल्ड क्लाइमेट मिलता है, और इक्वेटर के पास आपको हॉट क्लाइमेट मिलता है। तो क्या हुआ, इस धरती की बनावट के कारण या इस लैटिट्यूड के कारण भी आपके क्लाइमेट में चेंजेस होते हैं और कई जगह पे आपको अलग-अलग तरह के क्लाइमेट आपको देखने को मिलता है। देन एल्टीट्यूड, नेक्स्ट फैक्टर क्या है, एल्टीट्यूड। एल्टीट्यूड डिफाइन करता है किसी भी एरिया के हाई पार्ट को, है ना। आप देखिए, जब आप जाते हो माउंटेन के पास तो ऊंचाई पे जैसे जैसे जाते हो तो वहाँ पे आपको हॉटनेस डिक्रीज होने लगती है, मतलब कम होने लगती है, और जैसे जैसे आप बिलो पार्ट पे आते हो तो हॉटनेस बढ़ने लगती है। तो इसका मतलब मेरे कहने का क्या है कि हाई एल्टीट्यूड भी एक ऐसा फैक्टर है, एक हाई रीजन भी एक ऐसा फैक्टर है जो पूरी तरह से क्लाइमेट को अफेक्ट करता है। That's why high altitude area is receiving the less temperature, whether as low part of area is receiving more sunlight and more temperature. इसीलिए वहाँ पे नीचे वाला जो पार्ट है वहाँ पे गर्मी आपको मिलती है, जबकि आप जैसे जैसे पहाड़ों की तरफ जाते हैं you are feeling cold climate there. Then next is wind. Wind भी क्या करता है, एक तरह का प्रेशर क्रिएट करता है। जैसे जैसे जिस एरिया में जिस तरह का, देखिए जो आप देखिए डिजर्ट के पास से जब आप गुजरते हो तो आपको हॉट विंड मिलती है, but when you are going to mountainous area you are feeling cold climate. तो, तो ये किसके कारण, क्योंकि ये जो हवा जो हमारे तरफ जो मूव कर रही है, जिस तरह की हवा जिस एरिया से आएगी वहाँ के टेम्परेचर को भी अपने साथ लेके आएगी ना, तो वो क्या करती है, क्लाइमेट में हॉट एंड कोल्डनेस को ऐड कर देती है। तो इसीलिए कहा जाता है कि जो विंड का प्रेशर है वो जो हॉट एंड कोल्ड हमारे क्लाइमेट को कर देता है, ये भी हमारे फैक्ट <clears throat> क्लाइमेट का नेक्स्ट फैक्टर है जो उसको अफेक्ट करता है। ठीक है, फिर है next is distance from the sea. Distance from the sea. अब देखिए, आप देखो जब आप समुद्र के पास तरफ जाते हो तो आपको कितनी ठंडक लगती है, लेकिन एक बात वो भी होती है कि जब आप समुद्र के पास होते हैं तो दिन के समय आपको अलग टेम्परेचर मिलता है और रात के समय आपको अलग टेम्परेचर मिलता है, है ना, because of sea breeze and land breeze. तो वो अब मैं नेक्स्ट टॉपिक में आपको समझाऊँगी। लेकिन आप देखिए जो एरिया समुद्र के पास में होते हैं you are finding moderate climate there, है ना, और जो एरिया समुद्र से दूर होते हैं वहाँ पे आपको या तो गर्मी मिलेगी या फिर ठंड मिलती है, है ना। तो जो किसी भी एरिया का सी भी उस एरिया के क्लाइमेट को अफेक्ट करता है और उस एरिया के ईटिंग हैबिट्स को भी अफेक्ट करता है, उस एरिया के क्लाइमेट को भी अफेक्ट करता है। ठीक है, एंड देन नेक्स्ट फैक्टर क्या है, रिलीफ। रिलीफ मतलब उसका स्ट्रक्चर, जिस तरह का स्ट्रक्चर होगा उस तरह का वहाँ का क्लाइमेट होगा, उस तरह का वहाँ रूटीन होगा, और उसकी बनावट के बेसिस पे, उसके एटमॉस्फेयर के बेसिस पे, उसके टेम्परेचर के बेसिस पे हर चीज़ें वहाँ पे चेंज हो जाएगी। तो इंडिया या आप कह सकते हो पूरा world have different relief features, different topography features that is making differences between a climate. ठीक है, तो आज के लिए मेरा वीडियो यहीं फिनिश होता है। If you like my video please like, share and subscribe. Thank you.